पहले के जमाने में किसी एक जगह पर ड्रामा या नुकड़ करके दर्शकों का मन बहलाया जाता था लेकिन फ्रांच के लूमियर ब्रदर्स ने सन 1896 में भारत की पहली साइलेंट सौट फिल्म बनाई कह सकते हैं के उस वक्त से इंडियन फिल्म इनष्टी ने अपनी दस्तक दे दी थी लेकिन भारत में विदिवत फिल्म मेकिंग की शुरुआत हुई सन 1913 से जी हाँ सन 1913 में दादा साइब फालके ने भारत की सबसे पहली लंबी फिल्म या यू कहे पूरी फिल्म रिलीस की जिसका नाम था राजा हरिश्चंद्र अफकोस ये फिल्म भी साइलेंट और ब्लेक और वाइट ही थी लेकिन दादा साहे फालके की राजा हरिस्चंद्र से भारतिय सिनेमा की शुरुआत हो चुकी थी मज़े की बात तो यह है कि इस फिल्म के प्रोडूसर, डाइरेक्टर और कैमेरामेन दादा साहे फालके ही थे और तो और मैकप से लेकर एडिटिंग का काम भी उन्होंने ही किया था और 1913 से लेकर 1918 के बीच दादा साहे फालके ने कुल मिला के 23 फिल्मों का काफिला खड़ा कर दिया बारतिय सिनेमा की इतनी निष्ठा से सुरुआत करने के कारण ही आज दादा साहे फालके को इंडियन फिल्म इंडिश्टी का फादर कहा जाता है हाला कि उस समय इतनी फिल्मे नहीं बन पाती थी जितनी बननी चाहिए लेकिन फिर भी इस नई फिल्मी दुनिया ने दर्शकों के बीच में अपना स्थान बना लिया था कुछ इसी अरसे के दोरान वेश्ट में हालिवूड की फिल्म इंडिश्टी भी आगे बढ़ रही थी तब भारतिय फिल्में ज़्यादा तर एतिहासिक या पौरानिक हुआ करती थी तो हॉलिवूड की फिल्में एक्शन फिल्म हुआ करती थी खेर भारतिय साइलेंट फिल्मों का दोर तब खतम हुआ जब 1931 में आर्देसर इरानी ने पहली बोलने वाली फिल्म बनाई नाम था आलम आरा पहली कलर फिल्म भी आर्देसर इरानी ने ही बनाई थी 1937 में बनी इस फिल्म का नाम था किसन कनया 1913 से लेके 1931 बत्तिस तक ना सिर्फ मुंबई में फिल्में बनी बलकि 1917 में पहली बंगाली प्रोडक्सन की फिल्म नल दमियन्ती रिलीज हुई उसके बाद 1919 में साउथ इंडिया की कीचाला वदम फीचर फिल्म रिलीज हुई और 1932 में पहली मराठी फिल्म रिलीज हुई जो थी अयोद्धेचा राजा कुछ-कुछ आदुनिक फिल्मों का निर्मान 1949 में होना शुरू हुआ जब रोजमर्रा की जीवन साइली और समाज पे फिल्में बनने लगी उसके बाद 1960 में नए डाइरेक्टर रितिक गटक और मुरुनाल सैन जैसे फिल्म मेकर्स ने आम आदमी के जीवन पर और उसमें आने वाली तकलिफों के उपर फिल्में बनाना शुरू कर दिया सन 1950 से लेकर 1960 का ये दौर भारतिय फिल्म इंडश्टि का स्वर्णीम दौर कहा जाता है इस दौर ने भारतिय सिनिमा को कभी ना बुलाने वाले अदाकरा दिये जिन्हें आज हम भी जानते हैं जैसे के गुरुदत, मिना कुमारी, राज कपुर, दिलिप कुमार, मधुबाला, नर्गीस, नुतन और देवानन लेकिन सत्तर का दसक आते आते हॉलिवूड फिल्म इंडश्टि बॉलिवूड से कुछ कदम ज्यादा आगे बढ़ चुकी थी लेकिन भारतिय फिल्म इंडश्टि उसके स्टार्स, उसकी ओडियन्स एक अपने ही अंदाज में प्रगती कर रहे थे सत्तर का दसक वो दौर था जब इंड़ियन फिल्म इंडश्टि को एक नाम मिला जिसे बॉम्बे और हॉलिवूड को मिक्स करके बॉलिवूड कहा जाने लगा और बॉलिवूड को कई लोग इंडी वूड भी कहते है सत्तर के दसक में आम तौर पर इंडियन सिनेमा को मसाला मुवी के तौर पर देखा जाने लगा इस दौर में प्रॉपर ड्रामेटिक फिल्में बनने लगी और एक्षन फिल्मों का दौर भी इसी समय शुरू हुआ सत्तर के दसक में बॉलीवुड के सबसे पहले सुपरश्टार राजे स्खन्ना, धर्मेंद्र, हैमा मालिनी और बच्चन जैसे कलाकार उभर के आए 15 अगस्त 1975 में रिलीज हुई, सोले फिल्म सबसे बड़ी ब्लॉक्बास्टर फिल्म साबित हुई, जीस ने रातो रात अमिताप बच्चन को सुपरश्टार बना दिया और असी का दसक हम कैसे बूल सकते हैं, जब अनिल कपूर, संचेदत, सन्नी देवल, नसरोदिन, शाह, मिथून, अम्रेश, पूरी, जैकी श्रॉफ, अनुपम, खेर और ओंपूरी जैसे कलाकार फिल्म इंडरस्टी में एक्टिव थे दीरे दीरे बॉलिवूड की बनने वाली फिल्मों में लगतार तकने की सुधार हुए और नब्बे के दशक की शुरुआत हुई इस समय ने माधुरी दिक्सित, चुही चावला, अक्से कुमार, सुनिल सैट्टी जैसे कलाकारों को बनाया तो इसी समय में बॉलिवूड के तीन बड़े स्टार उभर कर आए सन 1994 में रिलीज हुई हम आपके है कौन सन 1995 में रिलीज हुई दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे और 1996 में रिलीज हुई राजा हिंदुस्तानी इन तीन साल में रिलीज हुई तीनों फिल्मों ने बॉलिवूड के तीनों खानों को लाइट में ला दिया 1994 की हम आपके है कौन ने तो बॉलिवूड का तकता ही पलट दिया दरसल 1994 तक लंबे समय से बॉलिवूड में एक्शन फिल्म में बना करती थी लेकिन राजस्री की हम आपके है कौन ने बॉलिवूड का मारा मारी और एक्शन फिल्मों से अलग एक सामाजिक फिल्म का अनोखा रूप दर्शकों के सामने पेश किया और उसके बाद हम साथ साथ है और कभी खुशी कभी गम जैसी कई सामाजिक फिल्मों का निर्मान हुआ तो सन 1995 की DDLJ से लव स्टोरी का यूग सुरू हुआ 21 सदी की सुरूआत में ही बॉलिवूड में एक नए सुपरस्टार की एंट्री हुई राकेश रोसन की होम प्रोडक्शन कहोना प्यार है ने रितिक रोसन को एक ही रात में सूपर हीरो बना दिया और उसके बाद तो बॉलिवूड कभी ना रुकने वाली एक जलधरा के समान आगे बढ़ता रहा आज के दौर की अगर बात करें तो बॉलिवूड पहले से बहुत बदल गया है साथ ही यहां सिर्फ भारत के लेवल पर ही नहीं लेकिन आंतरराष्टियस्तर की फिल्में भी रिलीज होती है आज इंडियन सिनेमा के हर प्रोडक्शन हाउस की फिल्मे दुनिया के और कई देशों में दिखाई जाती है भारत और विदेशों में अईतिहासिक मुद्रा कमाने वाली फिल्में दंगल और बाहुबली इसका स्रेश्ट उदाहरन है इंडियन फिल्म इंडिस्ट्री एक ऐसी घाथा है जिसकी अगर बाते करने जाए तो गंटों का समय भी कम पड़ जाए इसलिए मैं अपनी वानी को यही पर विराम देता हूँ अगर आपको हमारे यह प्रयतन अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें